रोमियों के नाम पॉलुस प्रेवित की पत्री सोलमा अध्याय मैं तुम से फीबे की जो हमारी बहिन और किंख्रिया की कलिस्या की सेविका है बिंती करता हूँ, कि तुम जैसा की पवित्र लोगों को चाहिए उसे प्रभू में ग्रहन करो, और जिस किसी बात में उसको तुम से प्रियोजन हो, उसकी सहायता करो, क्योंकि वह भी बहुतों की बरन मेरी भी उपकारणी हुई है। फ्रिस्का और अक्विल्ला को, जो ईशु में मेरे सहकर्मी हैं, नमस्कार, उन्होंने मेरे प्राण के लिए अपना ही सिर दे रखा था, और केवल मैं ही नहीं, बरन अन्य जातियों की सारी कलिस्याएं भी उनका धन्यवात करती हैं, और उस कलिस्या को भी नमस्कार, जो उ उमारे लिए बहुत परिश्रम किया, नमस्कार, अंद्रुनिकुस और युनियास को, जो मेरे कुटुंबी हैं, और मेरे साथ कैद हुए थे, और प्रेडितों में नामी हैं, और मुझ से पहले मसीह में हुए थे, नमस्कार, अंपलियातुस को, जो प्रभु में मेरा प्रि प्रिये इस्तखुस को नमस्कार, अपिलेश को जो मसी में खरा निकला नमस्कार, अरिस्तु बुलुस के घराने को नमस्कार, मेरे कुटुम्बी हेरोधियोन को नमस्कार, नरकिस्स के घराने के जो लोग प्रभु में हैं उनको नमस्कार, तुरुफैना और तुरुफोसा को जो प्रभु में परिश्रम करती हैं नमस्कार। प्रिया पिर्सिस को जिसने प्रभु में बहुत परिश्रम किया नमस्कार। रूफ उसको जो प्रभु में चुना हुआ है और उसकी माता जो मेरी भी है दोनों को नमस्कार। असुकृतुस और फिलगोन और हिमस और पत्रुबास और हिमान्स और उनके साथ के भाईयों को नमस्कार, फिलुलुगुस और यूलिया और नेरियुस और उसकी बहन और उलुमपास और उनके साथ के सब पवित्र लोगों को नमस्कार, आपस में पवित्र चुम्बन से नमस तुमको मसी की सारी कलिस्याओं की ओर से नमस्कार। तुमको मसी की ओर से नमस्कार। और लुकियूस और यासोन और सोसी पत्रुस मेरे कुटुम्बियों का तुमको नमस्कार। मुझ पत्री के लिखने वाले तिर्तियूस का प्रभु में तुमको नमस्कार। गयूस का जो मेरी और कलिस्या का पहुनाई करने वाला है उसका तुम्हे नमस्कार। इरास्तुस जो नगर का भंडारी है और भाई कौार्तुस का तुमको नमस्कार। अब जो तुमको मेरे सुसमचार अर्थात इश्यूमसी के विशय के प्रचार के अनुसार स्थिर कर सकता है। उस भेत के प्रकाश के अनुसार जो सनातन से छिपा रहा। परन्तु अब प्रगठ होकर सनातन परमेश्वर की आग्या से भविश्डक्ताओं की पुस्तकों के द्वारा सब जातियों को बताया गया है कि वे विश्वास से आग्या मानने वाले हो जाएं। उसी अद्वैत बुधिमान परमेश्वर की इश्यूमसी के द्वारा दानियुग महिमा होती रहे। आमीन